पिछले चार दिनों से संसद में जारी हंगामे के बीच में कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने कहा है कि मोदी सरकार अडानी के मुद्दे पर डरी हुई है। राहुल गांधी ने कहा कि इसी वजह से उन्हें संसद में बोलने से रोका जा रहा है। इस बीच खबर है कि राहुल गांधी आज संसद में बोल सकते हैं।
संसद में पिछले चार दिनों से सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच घमासान जारी है। संसद में कामकाज नहीं हो पा रहा है। इस बीच कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने कहा है कि वो सभी आरोपों का जवाब संसद में देंगे। राहुल गांधी ने केंद्र सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि मोदी सरकार अडानी के मुद्दे पर घबराई हुई है, इसलिए उन्हें संसद में बोलने से रोका जा रहा है।
मुझे लगता है कि वो मुझे पार्लियामेंट हाउस में नहीं बोलने देंगे, क्योंकि जो मेन सवाल है वो अभी भी टेबल पे है। अडानी जी और प्रधानमंत्री का रिश्ता क्या है?
वहीं बीजेपी ने राहुल गांधी पर पलटवार करते हुए कहा कि राहुल गांधी इस पूरे मामले पर झूठ बोल रहे हैं। आखिर वो कब तक देश को गुमराह करते रहेंगे?
राहुल गांधी की आदत हो गई है, विदेश जाएंगे तो भारत के लोकतंत्र, भारत की जनता 140 करोड़ की भावनाओं, संवेदनशीलता का अपमान करेंगे।